हम अपने मन को कैसे स्ट्रांग बनाएं, शक्तिशाली बनाएं? कहते हैं Man Ka Sashaktikaran, क्योंकि मन का हमारे शरीर पर बहुत डायरेक्ट प्रभाव पड़ता है। वैसे कहते भी हैं कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। अगर मन पावरफुल है तो जीत जाएगा, मन कमज़ोर है तो हमारी हार हो जाएगी। और दूसरा ऐसे भी कहते हैं कि मन चंगा तो कटौती में गंगा। तो मन को चंगा कैसे रखना है वो हम कुछ टिप्स आपको बताएंगे। सिंपल हैं, लेकिन हम अपनी ही डेली दिनचर्या में इतने बिजी होते हैं कि अपने मन की तरफ ध्यान नहीं देते। अब देखिए, हम सफाई करते हैं ना, अपने शरीर को रोज़ सफाई करते हैं, धुलाई करते हैं, नहलाते हैं, और कपड़े भी हम साफ सुथरे धुलाई करके पहनते हैं, है ना। तो हम कितना फ्रेश और रिलैक्स महसूस करते हैं। ऐसे ही हम जहाँ घर में रहते हैं, घर की सफाई करते हैं और अपने आस पड़ोस जो भी कूड़ा कचरा होता है उसकी सफाई भी करते हैं। और ये हम डेली बेसिस पे करते हैं क्योंकि ये बहुत इम्पोर्टेंट है। लेकिन आप एक चीज़ सोचिए, हमने अपने शरीर की भी सफाई की, साफ सुथरे कपड़े धुलाई की, कपड़ों की भी, घर की भी धुलाई की, सफाई की, आस पड़ोस की भी की, ये हम रोज करते हैं। पर एक चीज़ की सफाई क्या हम करते हैं? वो है मन की सफाई। बचपन से हमारे पेरेंट्स ने, हमारे स्कूल में टीचर्स ने सफाई पर बहुत ध्यान दिलाया कि रोज़ नहाना है, रोज़ धुले हुए कपड़े पहनने हैं, घर साफ सुथरा होना चाहिए और आसपास सुथरा होना चाहिए जहाँ हम रहते हैं या वर्क करते हैं, जो भी है। और ये डेली करते हैं। लेकिन हमें आज तक किसी ने ये नहीं बताया कि मन की भी सफाई करनी होती है, जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
और हम अपनी लाइफ में इतने बिजी हो गए हैं कि हम मन के बारे में तो सोचते ही नहीं है, बस दुखी हैं सुखी हैं ये सोचते हैं। पर मन मन ही हमारा दुखी होता है और मन ही हमारा सुख देता है। तो मन को, मन पे हमें कितना अटेंशन देना चाहिए, अपनी मन की कितनी संभाल करनी चाहिए। देखिए, मन मन सोचता है, है ना। अब उस मन में हमारे कैसे विचार हैं, बहुत तरह के विचार होते हैं ना। तीन तरह के विचार हमारे मन में चलते हैं। कौन-कौन से? पॉजिटिव विचार, जिससे हमें मन को शक्ति मिलती है। दूसरा नेगेटिव विचार, जो हमारे मन को कमजोर करते हैं। और तीसरा व्यर्थ, वेस्ट थॉट्स, जो हमारा बहुत सारा समय ले लेते हैं। हम किसी भी एक पॉइंट पर सोचते रहेंगे, सोचते रहेंगे, सोचते रहेंगे और हमारा बहुत समय सोच सोच में ही चला जाता है। हमारा समय भी वेस्ट होता है और हमारी मन की जो शक्ति है वो भी ड्रेन आउट हो जाती है और हम शक्तिहीन होकर, निढाल होकर शाम को अपने घर पहुंचते हैं। तो ये वेस्ट थॉट्स हमारे लिए कितने नुकसान करते हैं। हमारा समय जो बहुत वैल्यूएबल है, मनुष्य का हर क्षण बहुत वैल्यूएबल होता है। हम इसमें कितनी भी कमाई कर सकते हैं और कितना भी हम उसको वेस्ट कर सकते हैं, ये हमारे अपने ऊपर डिपेंड करता है। अब आप बिजनेसमैन को ले लीजिए, बिजनेसमैन का शेड्यूल कितना, या जो भी टॉप वीआईपीज होते हैं, सीनियर लेवल के लोग होते हैं, उनका टाइम टेबल होता है, उनका प्रोग्राम शेड्यूल्ड होते हैं, तो वो कितने बिजी होते हैं, लेकिन कितने मन से सुखी होते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने मन को बिजी कर रखा है। तो जब बिजी मन होता है, मतलब हम बिजी होते हैं, तो हमारे मन में वेस्ट चलने का मार्जिन ही नहीं होता। तो वो लोग तरक्की करते करते अपने समय को प्रॉपर यूज़ करते हैं और कितना ऊंचा पहुंच जाते हैं, कितने ऊंचे बन जाते हैं। तो उन्होंने अपने समय को प्रॉपर तरीके से प्रोग्रामिंग की है, शेड्यूलिंग की है और मैनेज किया है अपने समय को। तो ऐसे ही हम सभी को अपने मन को प्रॉपर मैनेज करना है कि बिजी रखना है मन को, अच्छे कार्यों में बिजी रखना। अब लोग सत्संग में जाते हैं, क्यों जाते हैं? नहीं तो घर में ही उल्टा सीधा सोचते रहेंगे, वेस्ट थॉट्स चलते रहेंगे। तो सत्संग में जाते हैं तो कम से कम कुछ अच्छी बातें समझाई जाती हैं, सुनाई जाती हैं, तो उस समय हमारा मन वेस्ट वगैरह नहीं सोच रहा होता। तो हमने अपने मन को अच्छे कार्य में लगा दिया।
तो वेस्ट बच गया, तो हम रिलैक्स होते हैं, चार्ज हो जाते हैं सत्संग में जाने से, पूजा करने से चार्ज हो जाते हैं। तीर्थ यात्रा पर जाते हैं तो हम तीर्थ यात्रा के बारे में ही बातें करते हैं और इधर उधर की बातें समाप्त। तो बिजी होना, मन को बिजी रखना माने मन को चार्ज रखना। तो मन की सफाई, अब हम मन की सफाई की बात करेंगे कि मन की सफाई करनी है। जैसे हम अपने शरीर की, कपड़ों की, घर की सफाई करते हैं, तो मन की सफाई कैसे करें, इस पर फोकस करना है। मन की सफाई में मन में क्या है? संकल्प, थॉट। और थॉट भी तीन तरह के थॉट्स हैं, पॉजिटिव थॉट, नेगेटिव थॉट और वेस्ट थॉट्स। तो अब हम इसकी सफाई कैसे करें, इसकी क्लिनजिंग कैसे करें? उसके लिए हमें उस पर अटेंशन देना होगा। हमें हर अपने संकल्प पर थॉट को चेक करना होगा और उसको पॉजिटिव में बदलना होगा। मतलब हर एक के लिए पॉजिटिव में बदलना मतलब खुद के लिए भी अच्छा सोचना है, औरों के लिए भी अच्छा सोचना है, किसी के लिए कोई भी गलत नहीं सोच रखनी है। अब आप देखिए, हम गुरुओं के पास जाते हैं कि हमारे गुरुजी फलां फलां वहाँ रहते हैं, तो कोई प्रॉब्लम आई तो हम कहाँ जाते हैं? गुरुओं के पास जाते हैं और अपनी समस्या उनको बताते हैं। वो, वो गुरु के पास हम क्यों जाते हैं? क्योंकि वो मन में कोई वेस्ट थॉट नहीं रखते, उनका मन शक्तिशाली होता है, वो अपने लिए भी अच्छा, दूसरों के लिए भी अच्छा सोचते हैं। तो जैसे गुरु बने हैं और सब हम अपनी समस्या लेकर उनके पास जाते हैं, तो क्या हम अपने मन को ऐसा नहीं बना सकते? क्या हम अपने लिए और दूसरों के लिए, सबके लिए अच्छा नहीं सोच सकते? तो हम भी गुरुओं जैसे बन जाएंगे। और जब हम गुरु जैसे विचार हमारे हो जाएंगे तो हमारा मन भी शक्तिशाली हो जाएगा और उस केस में हम अपनी समस्याओं को खुद ही सॉल्व कर सकते हैं, खुद ही हल कर सकते हैं। हमें अपने गुरुजी के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मन जब क्लियर होगा, मन में कोई भी विकार नहीं होगा। हमारे अंदर विकार होते हैं, कौन से विकार? कमजोरियां होती हैं, दूसरों से कंपेयर करना, ईर्ष्या करना, घृणा करना, कंपटीशन करना, ये सब हमारी बुराइयां हैं।
जब तक ये बुराइयां हमारे मन में होगी तब तक हम गुरु जैसे नहीं बन सकते। गुरुओं के अंदर ये बुराइयां नहीं होती, इसीलिए वो गुरु हैं और हम साधारण मनुष्य हैं। तो हमें भी गुरु जैसा बनना है तो ये सब बुराइयां अपने अंदर से निकालनी होंगी। तो उसके लिए मन में सबके लिए अच्छा, शुभ भावना, शुभ कामना, जिसको हम कहते हैं सद्भावना, सबके लिए एक जैसी भावना होनी चाहिए। लेकिन हम करते क्या है, ये तो बहुत अच्छा है, ये मेरे को बहुत अच्छा लगता है, ये तो बेकार है, इससे तो बात ही नहीं करनी। तो हमने दोनों को भेदभाव किया ना। तो ऐसे भेदभाव करोगे तो हमारा मन कभी अच्छा नहीं बन सकता, हम कभी गुरु जैसे नहीं बन सकते, हम कभी अपनी समस्याओं को हल खुद नहीं कर सकते। तो किसी के साथ भेदभाव नहीं करना है, सबको समान देखना है, सबके साथ समान आचरण करना है, सबके साथ समान व्यवहार करना है, सबके लिए अच्छा सोचना है। इसके लिए कोई धन नहीं खर्चा करना, कहीं तीर्थ यात्रा पर नहीं जाना है, कोई समय वेस्ट नहीं करना है, घर बैठ के सिर्फ अपनी सोच को बदलना है। तो आप जैसी सोच रखोगे वैसा ही आपके आसपास का माहौल बन जाएगा और उससे सबसे पहले वो खुशी आपको मिलेगी, फिर दूसरों को मिलेगी। तो धीरे-धीरे आपकी जीना अच्छा होता जाएगा, सरल होता जाएगा और खुशी अपने आप आती जाएगी। तो हम कह रहे थे मन की सफाई, तो मन के हर सोच पर आप अटेंशन रखो, ध्यान दो। अगर नेगेटिव कोई थॉट हमारे मन में आता है किसी के लिए या अपने लिए, तो उसको हटा दो, नेगेटिव नहीं सोचो, उसमें अच्छे को, उसको नेगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट कर दो। फिर वेस्ट थॉट्स, किसी समस्या को लेके हम सोचते ही जा रहे हैं, सोचते ही जा रहे हैं, सोचते ही जा रहे हैं, वो वेस्ट थॉट्स भी नहीं होने चाहिए। जब धीरे-धीरे ये अभ्यास एकदम नहीं होगा, आप अपनी एक आदत बना लो, मुझे अच्छा करना है, अच्छा सोचना है, तो मैं अच्छी बन जाऊंगी। बस यहाँ से शुरुआत करो सिंपल तरीके से। तो धीरे-धीरे आप देखेंगे कि आपके अंदर से वेस्ट जो बातें हैं, जो सोच है फालतू की, जिसको हम कहते हैं ना, जिससे कुछ मिलना नहीं होता, हमारा समय व्यर्थ चला जाता है, वो भी धीरे-धीरे कम हो जाएंगी। और नेगेटिव जो हम सोचते हैं, नेगेटिव मतलब किसी के लिए बुरा सोचना, बुरी भावना रखना, इसका बुरा हो जाए, इसने मेरे साथ बहुत बुरा किया था ना, देख लूंगी इसके साथ भी ऐसा होगा, ये क्या है? ये नेगेटिव थॉट है। हम किसी के लिए अच्छा नहीं सोच रहे, हम बुरा सोच रहे हैं। और याद रखो भाई और बहनों, जैसा हम सोचेंगे वो रिटर्न होके हमारे पास ही आएगा। अगर हम किसी के लिए बुरा सोचते हैं तो उसका बुरा हो या ना हो, कभी ना कभी वो चीज़ हमारे सामने ही आएगी। तो हर हमारी सोच का असर हमारे ऊपर ही होने वाला है। तभी तो हम दुखी हो जाते हैं, अशांत हो जाते हैं। कभी कहेंगे ये मेरे साथ मेरे साथ क्यों हो गया? कभी ना कभी हमने गलत किया है, इसलिए हमारे साथ ऐसे हुआ है। ये कर्मों की गति है, ये नियम है प्रकृति का। तो गुरु जैसे गुरु सोचते हैं वो सोच आप बना लीजिए, सिंपल तरीका। आप सोचो, सबने गुरु बनाए होते हैं या देवी देवता मंदिरों में पूजा करने जाते हो, देवी देवताओं को देखते हो ना, क्या वो ऐसा सोचते हैं? वो आपको आशीर्वाद देते हैं, वो आपको दुआएं देते हैं, वो आपको मूर्तियां क्या देती हैं, वरदान देती हैं। तो अच्छा ही अच्छा करती है ना सबके लिए। तो वो क्या है? देवी देवता है। गुरु सबके लिए उद्धार करते हैं, सबके लिए अच्छा सोचते हैं, वरदान देते हैं। तो वो क्या है? वो आज गुरु की सीट पर बैठे हुए हैं। और हम कभी अच्छा सोचते हैं, कभी ठीक नहीं सोचते हैं, तो हम साधारण मनुष्य हैं। तो अपनी समस्याओं को भी हम खुद नहीं हल कर पाते। तो इसका कारण, मैं जैसा चाहूँ वैसा बन सकती हूँ। तो उसके लिए क्या करना होगा? अपनी सोच को अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी अच्छा बनाना होगा। मेरा भी अच्छा हो और सबका अच्छा हो, ये भावना मन में लानी पड़ेगी। तो धीरे धीरे हमारे जो थॉट हैं, जो हमारे संकल्प हैं, पॉजिटिव होते जाएंगे, सकारात्मक होते जाएंगे और उन सोच का प्रभाव हमारे जीवन पर भी पड़ेगा और हमारे आसपास का जो फैमिली है, जो हमारा वायुमंडल है, उस पर भी पड़ेगा। तो धीरे धीरे आपकी लाइफ में सुख और शांति आती जाएगी, सोच को बदलने से, मन को साफ करने से। ओम शांति।